नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूँ अनिंद्यो चक्रवर्ती। नया साल मुबारक हो 2021 का यह हमारा पहला एपिसोड है। सवाल आज का यह है, क्या 2021 भी 2020 के तरह धन्ना सेठों को करेगा मालामाल और बाकी सबको करेगा कंगाल? यही सवाल है हमारा कि क्या ये अमीर लोगों के लिए अच्छे दिन लाएगा 2021, बिल्कुल उसी तरह जैसे 2020 लाया था। इसी सवाल का जवाब देंगे आज और इसका हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। 2020 में हम सब जानते हैं क्या हुआ, Coronavirus आया हम सब के सामने और इसके चलते अप्रैल से एक बिना प्लान का लॉकडाउन पूरे देश पे लगाया गया। और इसका अवसर क्या हुआ, देखिए आप, जनवरी में हमारे देश में लगभग 41 करोड़ 5 लाख लोगों के पास रोजगार था और फरवरी आते वो थोड़ा सा कम जरूर हुआ था, लेकिन अप्रैल में आप देखिए लॉकडाउन के चलते क्या हुआ, लॉकडाउन में वो गिरकर 28 करोड़ 20 लाख पर उतर आया। हाँ, धीरे धीरे फिर जैसे जैसे लॉकडाउन थोड़ा थोड़ा खुला उसके बाद रोजगार के अवसर बढ़ते रहे और सितंबर आते आते ये उनतालीस करोड़ से ज्यादा हो गया, लेकिन फिर से नवंबर दिसंबर में ये घट गया है और दिसंबर के अंत तक कुल रोजगार हमारे देश में 38 करोड़ 88 लाख पर उतर आया है। यानी साल के शुरू से जनवरी से लेकर दिसंबर तक 2 करोड़ 17 लाख लोगों के रोजगार का अवसर चला गया, खत्म हो गया। हाँ, वैसे ही हमारे देश में रोजगार के अवसर कम है। आप देखिए किसी भी देश में क्या होता है कि जो काम करने लायक है, जो काम कर सकते हैं, यानी 15 साल से ज्यादा उम्र के लोग जो हैं उनमें से 60 से 70% लोग काम करते हैं। 60 से 70% लोग ऐसे काम करते हैं जिसको कहा जाता है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट। अब आप देखिए कि अमेरिका का हम लेंगे तो वहां पर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है लगभग 62% और वही अगर हम चीन ले ले तो वो 68% से ज्यादा है। भारत का लेंगे तो वो 40% के आसपास है।
अगर हम ये देखें कि भारत में भी 60 प्रतिशत लोग ऐसे होंगे जो काम करने लायक है, यानी 15 साल से ज़्यादा है और काम करने की उनको ज़रूरत है, क्योंकि ये गरीब देश है, उनको काम करने की ज़रूरत है, लेकिन अवसर नहीं है, इसलिए वो काम ढूंढते तक नहीं। हम ले लेते कि 60 प्रतिशत ऐसे लोग हैं। तो अगर जनवरी में मैं ले लूं कि काम ढूंढने वाले छोड़कर काम की ज़रूरत जिन लोगों की थी वो लगभग हजार थे, तो उनमें से सिर्फ छह के पास काम था। हजार लोगों को काम की जरूरत कम से कम थी हमारे जैसे देश में, लेकिन सिर्फ छह के पास काम था जनवरी में। दिसंबर आते आते आबादी बढ़ गई और काम की जरूरत वाले लोग कितने थे, जरूरतमंद लोग 1022 पे वो बढ़ गया, 1022 पे वो चला गया। लेकिन काम कितने पास हो, लोगों के पास था? सिर्फ 628 के पास काम था। तो आप देखिए कि असल बेरोजगारी हमारे देश में, जो कि बहुत ज्यादा है, असल बेरोजगारी 17 प्रतिशत बढ़ गया है सिर्फ एक साल में। और जनवरी से दिसंबर के बीच में अक्रॉस द बोर्ड, मतलब हर तरीके के कामगार लोगों का काम गया है। अगर मैं बिजनेस वाले ले, ले लूं लोग जो छोटे या मझौले बिजनेस करते हैं, उनका पाँच प्रतिशत रोजगार का अवसर कम हो गया है। जो लोग छोटा दुकान चलाते हैं या खोमचा कहीं पे लेकर कुछ पकौड़े तल के बेचते हैं, चाय का दुकान खोल रखा है या दिहाड़ी मजदूर है, इनके भी पांच प्रतिशत इन लोगों का अवसर काम का चला गया। जो सैलरी वाले, वेतन वाले लोग हैं, जो सबसे सुरक्षित नौकरी होती है, वैसे लोगों का पंद्रह प्रतिशत रोजगार कम हो गया। जी हाँ, मिडिल-क्लास वाले, सैलरी वाले लोगों का पंद्रह प्रतिशत जनवरी से दिसंबर के बीच काम का अवसर कम हो गया। सिर्फ कृषि में रोजगार दो प्रतिशत बढ़ गया है। कृषि वाले बात पे मैं वापस आऊंगा, लेकिन उससे पहले बात करता हूं कॉर्पोरेट इंडिया की, बड़े कंपनियों की। हमारे देश के सबसे बड़े 4000 कंपनियां, सीएमआई के महेश व्यास ने ये 4200 के आसपास कंपनियों का आ, को लेकर उनका जो जुलाई से सितंबर के बीच में मुनाफा हुआ या आय हुआ, इसका विश्लेषण किया है। और उन्होंने दिखाया है कि इन कंपनियों का इस क्वार्टर में, इस तिमाही में, जो कि लास्ट हमारे पास डेटा मिला हुआ है, इसमें पांच सौ उनहत्तर प्रतिशत मुनाफा बढ़ा है। पांच सौ उनहत्तर प्रतिशत इनका मुनाफा बढ़ा है। और इन्होंने जो अपने कर्मचारियों को वेतन या मजदूरी दी है वो सिर्फ साढ़े तीन प्रतिशत बढ़ा है, सिर्फ साढ़े तीन प्रतिशत। अगर मैं इससे इन्फ्लेशन हटा देता हूं, सात प्रतिशत इन्फ्लेशन हुआ है, महंगाई दर बढ़ी है, दोनों से हटा देता हूं, तो पांच सौ उनहत्तर प्रतिशत का जो मुनाफा था वो जाकर गिरेगा पांच सौ बासठ प्रतिशत पे। लेकिन जो सैलरी और वेजेस का बढ़त हुआ था सिर्फ साढ़े तीन प्रतिशत, वो क्या है, साढ़े तीन प्रतिशत घट जाएगा। यानी असल बढ़त मुनाफे का 560 प्रतिशत से ज्यादा और जो सैलरी और वेतन दिया है कॉर्पोरेट वालों ने, सैलरी और वेजेस यानी मजदूरी जो दिया है कॉर्पोरेट वालों ने, वो साढ़े तीन प्रतिशत कम।
अब आप देखिए इसका मतलब क्या है, इसका मतलब साफ है कि जो धन्ना सेठ हैं वो मालामाल हुए हैं और बाकी सब कंगाल हुए हैं। और ये चीज 2021 में जाके और भी खराब हो सकता है। मैं ये क्यों कह रहा हूं, क्योंकि आप देखिए कि इतना सारा मुनाफा करने के बाद भी कंपनियों ने अगर इतना कम वेतन बढ़ाया है और असल वेतन काट दिया है लोगों का, असल मजदूरी काट दिया है, तो इसका मतलब है उन्होंने Coronavirus को सिर्फ एक बना-, बहाना बनाया था। बहाना बनाकर उन्होंने वेतन कम किया है, लोगों को नौकरी से निकाला है और ये नौकरियां वो वापस नहीं देंगे, ये वेतन वो फिर से नहीं बढ़ाएंगे क्योंकि उनकी जरूरत नहीं है। वो सिर्फ अपने मुनाफे को देखेंगे। आप एक और चीज देखिए कि 2021 में, अभी से शुरू हुआ है, 2021 में जितने भी कच्चे माल जिसको कहते हैं हम इनपुट कहते हैं, रॉ मटेरियल, उनके दाम बढ़ रहे हैं और जैसे वो बढ़ेंगे तो क्या होगा, कच्चे माल का खर्चा कंपनियों का बढ़ता रहेगा और इस पर उनका कोई कंट्रोल नहीं होता, वो बाहर से आता है। जैसे कच्चे माल का खर्चा बढ़ेगा, वो अपना मुनाफा बढ़ाने के लिए क्या करेंगे, लोगों का वेतन और भी काटेंगे, लोगों की छटाई करेंगे, लोगों से ज्यादा काम करवाएंगे, यानी उनका वेतन, उनका मुनाफा बढ़ता रहेगा। वो खुद को जो वेतन देते हैं, हाँ जो पूंजीपति है ना वो खुद को भी सैलरी देते हैं, वो सैलरी एक आदमी का होता है 100-200 लोगों के बराबर। उनका वेतन बढ़ता रहेगा, उनका मुनाफा बढ़ता रहेगा, बाकियों का घटता रहेगा। यानी कि फिर से कॉर्पोरेट लोग होंगे मालामाल और बाकी सब होंगे बदहाल। मैं कृषि की बात कर रहा था, कृषि पे आता हूं। 2% बढ़ा है कृषि में रोजगार के अवसर। अब आप कहेंगे इसका मतलब कृषि तो बहुत अच्छा हुआ, किसानों का फायदा हुआ है। जी नहीं, हमारे देश में वैसे ही खेती में इतने लोगों की जरूरत नहीं है। कहीं पे अगर तीन भाई हैं, एक छोटा सा खेत है, एक सिर्फ दो की जरूरत है, तीनों वहां पर काम करते हैं और कहते हैं कि हम तीन खेती करते हैं। बाद में क्या होता है, एक चला जाता है शहर में, कहीं पे जाकर कंस्ट्रक्शन में काम कर लेता है, कहीं पे छोटा मोटा धंधा कर लेता है और वो वहां से पैसे जो बनाता है वो गांव वापस भेजता है। लेकिन आप एक बात समझ लीजिए कि जब कोविड के लॉकडाउन के चलते क्या हुआ, लाखों की तादाद में ऐसे लोगों का की रोजगार के अवसर चले गए और जब वो गांव वापस गए तो क्या हुआ, वही खेत में जाकर वो काम करने लगे। और जब सर्वे करने वाले लोग आकर पूछे कि वो कर क्या रहे हो आप, वो कहते हैं हम खेती कर रहे हैं। खेती की उनको करने की कोई जरूरत नहीं है, खेत में उनकी कोई जरूरत नहीं है, यानी जो रोजगार बढ़ा है वहां पर वो असल रोजगार नहीं है, वो एक चीज है जिसको कहते हैं डिस्गाइज्ड Unemployment, यानी कि छिपी हुई बेरोजगारी। अब इसी खेती में जो काम करते हैं किसानों का हाल और भी बुरा करने के लिए मोदी सरकार तीन कृषि कानून लेकर आई है, जिससे क्या होगा, किसानों का पर पूरा कब्जा बड़े एग्री बिजनेस का हो जाएगा, बड़ी बड़ी कंपनियों का हो जाएगा पूरे खेती पर कब्जा। वो क्या करेंगे? किसानों से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में काम करवाएंगे, चवन्नी के दाम उनका फसल खरीदेंगे और वही चीज बड़े बड़े दाम पर ज्यादा मुनाफा करके हम लोगों को बेचेंगे। यानी कृषि में भी अब बड़े कॉर्पोरेट होंगे मालामाल और किसान होंगे कंगाल। यही है 2020 में जो हुआ है, उसको आगे और भी बढ़ेगा 2021 में। इसीलिए सारे किसान आ गए हैं रोड पर आकर वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और इस बिल्कुल कड़ी सर्दी के बीच वो रोड पर सो रहे हैं, वहीं पर रह रहे हैं, वहीं पर खा रहे हैं। और हम लोग इस वक्त रजाई के नीचे, कंबल के नीचे, कहीं पे हीटर चलाकर चुपचाप बैठे हुए हैं, कहीं पे कोई टीवी देख रहे हैं, गोदी मीडिया का शो देख रहे हैं और हम कोई भी आवाज़ नहीं उठा रहे। याद रखिए कि किसान के लिए आपको आवाज़ उठाने की बात मैं नहीं कर रहा हूं, सिर्फ अपने आप के लिए आवाज़ बुलंद कीजिए, अपने खुद के लिए आवाज़ बुलंद कीजिए, क्योंकि वैसे ही मिडिल-क्लास का भी पत्ता 2020 में धीरे-धीरे कटने लगा है, 2021 में और भी कटेगा। बाकी सबके साथ आप भी होंगे बदहाल, आपका भी होगा बुरा हाल। सिर्फ बड़े कॉर्पोरेट और धन्ना सेठ होंगे मालामाल। चुप मत रहिए, आवाज उठाइए। NewsClick देखते रहिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये जो बेल आइकॉन है उसको जरूर जरूर दबाइएगा ताकि आपको तुरंत पता चले कब हमारे नए वीडियो आ रहे हैं।